हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सभी अपने घर में बहुत ही अच्छे होंगे। Welcome back to our new comment video. और सच में आप लोग इतना ज़्यादा प्यार दे रहे हैं इस चैनल को कि दिल खुश हो जाता है। और कितने भी थके हारे हो ना, हम तब भी आपके कमेंट पढ़ने आ जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि आपको इन कमेंट्स का ना बहुत वेट होता है कि आज किसका कमेंट पढ़ा जाएगा, लोग देखने आते हैं आप सभी ना। तो हम लोग बिल्कुल मिस नहीं करते हो और रेगुलर एक कमेंट का वीडियो लेके आते हैं। तो आज फिर से हम कमेंट पढ़ने आए हैं, कुछ अच्छे कुछ बुरे, तो सबका देंगे दिल से जवाब। पहला कमेंट मैं खुद पढ़ने जा रही हूँ। पहला कमेंट है रोशनी राज ऑफिशियल का, वो लिख रही है, पायल दी आपसे मैं कितनी बार ये सवाल कर चुकी हूँ पर आपने जवाब नहीं दिया, प्लीज़ बता दीजिए आपके आईवीएफ में कितना खर्चा आया था, मुझे भी करवाना है, मैं गरीब हूँ, अगर मेरे भी पास उतना पैसा हो सकेगा तो मैं भी करवाऊंगी, प्लीज़ दी जवाब ज़रूर दीजिएगा। तो जैसा कि आपने पूछा आईवीएफ पे कितना खर्चा आया, तो आईवीएफ पे मेरा total one lakh ninety thousand rupees का खर्चा आया था। और अगर आपको भी आईवीएफ के ट्रीटमेंट के लिए जाना है तो मैं ट्राई करूँगी, क्योंकि हमारे पास काफ़ी सारे डॉक्टर्स ऐसे होते हैं। जब मैंने आईवीएफ कराया था ना, उसके बाद मेरे पास काफ़ी सारे डॉक्टर्स का आ, मेल आता था कि आप लोग कभी फ्यूचर में अगर सोचते हैं तो यहाँ हमारे पास आइए, हमारे पास आइए। तो मैं हो सका तो मैं किसी ना किसी अच्छे क्लिनिक में जहाँ पे आईवीएफ होता होगा वहाँ पे बात करूँगी। अगर आपके लिए कुछ ज़्यादा डिस्काउंट मिल पाएगा तो मैं ज़रूर बताऊँगी। आप ऐसा कीजिएगा, आप धीरज भैया को अपना कॉन्टैक्ट नंबर सेंड कर दीजिएगा, अगर कुछ हुआ तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो नेक्स्ट कमेंट है सिमरन कौर का, वो लिख रही है, मेरा बेटा बहुत रोया कि मम्मा भूत आ गया, अब से वो कुछ सुने सुनेगा नहीं तो मैं उसे यही वीडियो दिखाऊंगी। तो ये हमारी आप शायद भूत वाली वीडियो के बारे में बात कर रहे हैं।
<laughs> हाँ हाँ।
और ना एक्चुअली क्या था ना, उस दिन बिल्कुल भी हमारा मूड नहीं था व्लॉग बनाने का, तो फिर हमने सोचा कि यार आप लोग इतना वेट करते हो तो क्यों ना एक छोटी सी वीडियो ले आए। तो उस वीडियो के लिए हमने थोड़ी बहुत तैयारी की थी, पर मुझे ऐसा लगा कि उस वीडियो को इतना प्यार नहीं मिला, आप लोगों से, इतना रिस्पॉन्स नहीं मिला।
इतना रिस्पॉन्स नहीं आया।
तो अब हम ऐसा जो कुछ है ऐसा नहीं करेंगे, नॉर्मल रूटीन में जो हमारे व्लॉग्स होते हैं वही देंगे आपको, क्योंकि आप लोग वही ज्यादा इंजॉय करते हो। नेक्स्ट कमेंट है हुस्ना हुसैन का, अस्सलाम वालेकुम Payal di and Golu di, I request you not to prank on Cheeku, सच में बहुत बुरा लग रहा था, tears come in my eyes, Payal di love you, I am from Hyderabad.
Thank you so much. देखो छोटा सा बस एक प्रैंक था, क्योंकि आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि ignore Cheeku for twenty four hours, तो बस हम लोगों ने थोड़ा सा ट्राई किया था, हमें बुरा लग रहा था, बट ना वही है ना, आप लोग इतना ज़्यादा प्यार करते हो, इतने सारे कमेंट करते हो, क्योंकि हम ना व्लॉग के एंड में हमेशा पूछते हैं कि आप लोगों से कि आप लोग क्या चाहते हो कि किस कंटेंट पे व्लॉग आए, तो किसी का कमेंट आया था तभी हमने ये चैलेंज करा, और बाद में चीकू को सॉरी भी बोल दिया था कि हम लोग उससे प्रैंक कर रहे हैं।
नेक्स्ट कमेंट है आ, हस का, इनका पूरा नाम नहीं है, हस लिखा हुआ है, बदतमीज लड़का बना दिया, इतना मत बिगाड़ो, आगे पछतावा होगा, Armaan Malik की तरह निकलेगा ये। तो सबसे पहले मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि हम तो चाहते हैं कि हमारा बेटा बिल्कुल उसके पापा पे जाए, क्योंकि उसके पापा जितने मेहनती हैं और सभी लोगों को साथ लेके चलते हैं, सभी लोगों के लिए सोचते हैं, चाहे वो हमारे टीम मेंबर हो, चाहे हमारे रिश्तेदार हो, चाहे कोई भी हो, ठीक है, वो सबके लिए सोचते हैं। और इतना काइंड हार्टेड इंसान अगर मेरे बच्चे को भगवान बनाए तो मेरे लिए उससे कोई भी खुशी की बात नहीं होगी। और मैं तो चाहती हूँ कि चीकू अपने पापा जैसा ही बने। नेक्स्ट कमेंट है प्रियंका पाल का, वो लिख रहे हैं, आप सब लोग बहुत अच्छे हो, मुझे नहीं पता आप लोग मेरा कमेंट पढ़ोगे कि नहीं। मेरे घर में नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है, मैं जॉब करती हूँ, ऑफिस में जाकर चुपके से सारे व्लॉग आपके डाउनलोड कर लेती हूँ, घर आके आराम से बैठ के व्लॉग देखती हूँ। मैं आपके व्लॉग में आज फर्स्ट कमेंट किया है, मेरे कमेंट पढ़ोगी, मैं आपने आपको लकी मानूंगी, चीकू को बहुत प्यार करती हूँ, लव you बच्चा, love you all.
Thank you so much, thank you so much. और आप लकी नहीं, हम लोग लकी है कि आप हमारे जो व्लॉग्स हैं, क्योंकि देखो इतना डिफरेंट कमेंट मैंने आज तक पहली बार सुना है कि किसी के घर पे नेटवर्क इश्यूज है। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके यहाँ पे टावर इश्यूज होते हैं, और आप स्पेशली हमारे जो व्लॉग्स है डाउनलोड करते हो, उसके बाद घर जाके देखते हो, बहुत ही अच्छा लगा सुन कर कि आप लोग इतना प्यार करते हो। तभी ना हम लोग ना चाहे दिन हो चाहे रात हो, कोई भी टाइम हो, कभी हमारा मूड अपसेट भी होता है ना, तब भी हम लोग सिर्फ व्लॉग्स बनाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमारे को जो प्यार करने वाले ना वो बहुत सारे हैं।
तो नेक्स्ट कमेंट मैं पढ़ने जा रही हूँ रोस्तार का, वो लिख रहे हैं डाइनिंग टेबल की जगह सोफा वापस ले आओ, बहुत बकवास लगती है उसकी प्लेसिंग और आप लोगों को डिसकम्फर्टेबल देखकर बेकार ही लगता है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मुझे भी ऐसा फील होता है कि डाइनिंग टेबल शायद हमने गलत जगह पे रख दिया, वहाँ पे ना बैठ नहीं पा रहे हैं, हम सिर्फ अपने रूम में ही जाके बैठ पा रहे हैं।
हम बैठ नहीं पा रहे हैं। हाँ।
तो मैं Armaan ji से बात करके और उनसे पूछ के, क्योंकि ये जो डिसीजन था ना, ये मेरा डिसीजन था कि डाइनिंग टेबल यहाँ लगाएंगे, तो Armaan ji ने उस टाइम मना किया था, पर कोई बात नहीं, उनसे पूछ के फिर मैं ये डाइनिंग टेबल जो है वापस कहीं और प्लेस करके।
हम्म। <laughs> बट ना ये सब हम ना गणपति जी के विसर्जन के बाद ही प्लान करेंगे, क्योंकि बप्पा जी घर पे आने वाले हैं बहुत ही जल्दी, तो उनकी जो तैयारी है, धूम धमाका है, जो उनका पंडाल है वो भी पूरा रेडी करना है।
हाँ।
तो इसके बाद ना हम लोग सोच रहे हैं ये काम करेंगे, फेस्टिवल सीजन में ना अगर Armaan ji बोल देते हैं हाँ, तो एक प्यारा सा अच्छा सा सोफा सेट लेके आते हैं अपने घर के लिए।
नेक्स्ट कमेंट में पढ़ने जा रही हूँ नेहाली जैन का, इतने प्रैंक ना करो कंटेंट के लिए, कभी हार्ट अटैक ना आ जाए, संभाल के कंटेंट बनाओ। तो ये कंटेंट नहीं था, ये सिर्फ एक प्रैंक था, वो भी हमारे जो प्यार करने वाले जो हमारे फैमिली है यूट्यूब की, वो लोग हमें बताते हैं, हम वही करते हैं। और देखो आ, कभी भी प्रैंक में ना ऐसा कुछ नहीं होता हार्ट अटैक आ जाए, ये बस एक छोटी सी सोच है आपकी जिसे चेंज कीजिए। और बस हम लोग आप लोगों के लिए, क्योंकि आप भी हमारा व्लॉग देखते हैं, हम लोग आप लोगों को एंटरटेन करने के लिए नई नई चीजें लाते हैं ताकि आप घर बैठे एंटरटेन हो पाए। तो नेक्स्ट कमेंट में पढ़ने जा रही हूँ सोनू सिंह, अरमान भाई अगली बार आप बिग बॉस में जाना, हम आपको फुल सपोर्ट करेंगे, वोट करेंगे, आपको जिता देंगे। तो मैं आपको बता देती हूँ कि Armaan ji इस बार के ओटीटी में भी जाने वाले थे, लेकिन उस टाइम हमारी प्रेगनेंसी चल रही थी ना, उस टाइम हमारी प्रेगनेंसी चल रही थी जब कॉल आया था वहाँ से, तो Armaan ji ने उस वजह से जो है डिनाई कर दिया जाने के लिए, क्योंकि एक तो कभी भी डिलीवर हो सकता था, उसके बाद जब वो आया तब तक हमें हमारी डिलीवरी हो चुकी थी, फिर बच्चे बहुत छोटे थे और आपको पता है स्टार्टिंग में बच्चे कितने ज़्यादा बीमार रहे हैं।
हम्म, हम्म, राइट। हम्म।
तो Armaan ji का ये डिसीजन बिल्कुल सही निकला कि वो नहीं गए।
हम्म।
अदरवाइज़ वो दो महीने के लिए वहाँ फंस जाते। तो नेक्स्ट कमेंट है जुबेर खान का, Armaan Malik जी, लोग फालतू बोलते हैं, जाने दो उन्हें। हमें पता है कि आप काम करने गए हो और अपनी फैमिली को भी मिस कर रहे हो। आप अपना काम करो और उस पर ध्यान दो।
बिल्कुल सही बात है। देखो लोगों का काम है बोलना, अगर आप कुछ अच्छा भी करोगे तब भी बोलेंगे, बुरा करोगे तब तो बोलेंगे बोलेंगे। उनका जो काम है वो अपने काम में फोकस कर रहे हैं। ये फालतू के जो लोग कमेंट करते हैं उन पे नहीं ध्यान देते। बहुत लोग हैं जिनको Armaan ji से बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ही ज़्यादा स्पेशली उनसे दिक्कत है। देखो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, आप उनको हेट करो, आप उनको प्यार करो, वो उनका जो काम है वो करते रहेंगे। एज मेरे लिए और पायल के लिए भी है, हमारा जो काम है, हमारा जो व्लॉगिंग है, हम लोग करते रहेंगे, हम कभी भी नहीं रुकेंगे।
नेक्स्ट कमेंट है सोनी भाटी का, अरमान भैया जो आपकी बराबरी नहीं कर सकते वो बुराई ही करेंगे, सिर्फ़ अपने काम पे ध्यान दीजिए, all the best. Thank you so much.
बिल्कुल सही बात बोली आपने, बिल्कुल सही बात बोली। और जो Armaan ji है वो सेल्फ मेड है, जो बोलते हैं ना खुद का उन्होंने जितना भी चीज़ें की है खुद के दम पे करी है, कोई भी हमें यहाँ पे लाने वाला नहीं है। हाँ, मुझे और पायल को हर चीज़ में डायरेक्शन दिया, बट जो दिमाग होता है वो Armaan ji का होता है। यूट्यूब पे आना, यूट्यूब पे आके इतने सारे लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाना कोई आसान बात नहीं है। इंस्टाग्राम पे इतने सारे फॉलोअर्स करना वो भी कोई आसान बात नहीं है। और हर चीज़ में वो सफल है, कोई भी चीज़ हो, किसी भी चीज़ के अगर पीछे पड़ जाते हैं ना तो उसको हासिल करके ही रहते हैं, कोई भी चीज़ हो।
और गाइज़ ये इतनी कामयाबी से पहले ना हमारे ऊपर बहुत सारे मुसीबतों के पहाड़ गिरे हैं और आप सभी को पता है, क्योंकि हमारी जितनी भी यूट्यूब फैमिली है उनको हमने अपनी पूरी स्टोरी बताई है कैसे क्या क्या नहीं हुआ।
तो नेक्स्ट कमेंट है प्रीत कौर 9798 का, Shanti looking so beautiful and makeup एक नंबर, बेस्ट एक्टिंग शांति 10 में से 10, very good Shanti, nature are so good.
हाँ, शांति का नेचर बहुत अच्छा है और शांति हमारे यहाँ पे बहुत पहले से काम कर रही है।
हम्म सबसे पुरानी है।
ये लगा लो जब हम यहाँ पे आए थे जीरकपुर में, तब से ही शांति हमारे यहाँ पे है और शांति बिल्कुल ऐसे लगा लो हमारी बड़ी बहन की तरह है।
हम्म
उसने हमारा प्रेगनेंसी में बहुत ध्यान रखा है और प्रेगनेंसी के बाद हमारे बच्चों का भी बहुत ध्यान रखती है।
हम्म और हम लोग शांति से बहुत ही प्यार करते हैं, बहुत ही प्यार। तो नेक्स्ट कमेंट है बिमला शर्मा 2804 का, पायल की acting all time favourite, but आज कृतिका की तरह पायल को भी हँसी आ गई।
हाँ, मुझे हँसी आ गई थी और जब हँसी आई ना उसके बाद खांसी आ गया। खांसी में मैंने ना बहाना बना दिया कि मेरे को खांसी आई और मेरी मौत हो गई।
सो नेक्स्ट कमेंट है एम आर एम स्रो सेठी का, hi Payal and Kritika, entire team and Bacha Party, love you all. This is something never seen in entertainment vloggers. You guys can do anything to make us smile on faces. Chiku looks so cute and Shanti is so good. Missing Armaan ji in this vlog. Lots of love from Delhi. Lots of wishes. अगर Armaan ji होते ना तो वो पक्का गोश्त नहीं बनते।
हाँ,
उन्हें वो लगता है कि तुम्हें जो करना है करो, मैं तुम्हें किसी चीज़ के लिए नहीं रोक रहा, बट मुझे इस चीज़ों में ऐड मत करो। बाकी ये तो है बहुत।
बाकी हम लोग भी Armaan ji को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं और फाइनली हमारा जो इंतज़ार है वो ख़त्म होने वाला है। कल Armaan ji घर पे आ जाएँगे और फिर से वही चहल पहल हो जाएगी घर में शुरू।
नेक्स्ट कमेंट है अफू मर्चेंट का, Kritika acting was superb, this time she nailed it, good one.
हाँ, इस बार गो, गोलू और शांति की ही एक्टिंग मुझे भी सबसे ज़्यादा बेस्ट लगी। बाकी सब तो फीके पड़ गए। हाँ, और चीकू ने भी बहुत अच्छा किया था। बाकी ये तीन ही लोग अच्छे लगे मुझे, बाकी तो सब फीके पड़ गए।
सो नेक्स्ट है रितिका गुप्ता को, O M G the funniest vlog I ever seen, Kritika Your acting was too good and dialogue ठंड देखकर मौत हो गई। <laughs> Payal di your act is very beautiful you both are too good God bless your team who supports you all the time love you
तो ये जो ठंड ठंड वाला सीन है ना, ये चीकू ने गोलू को बताया था कि मम्मा ऐसे बोलो कि मैं एक दिन शिमला गया था।
ये चीकू ने
शिमला बोला, शिमला गई थी, वहाँ पे ठंड, मेरे पास ठंडे कपड़े नहीं थे और मेरी ठंड से मौत हो गई।
शिमला गई थी, वहाँ पे ठंड
ये चीकू ने चीकू ने थोड़ा लंबा बताया था, इसने शॉर्ट में कर दिया था उसे।
चीकू ने थोड़ा लंबा बना था।
और चीकू भी बहुत ज़्यादा आइडियाज़ आइडियाज़ देता है हमें गाइस, अपने पापा जैसा दिमाग चलता है उसका हर चीज़ में।
पापा जैसे है।
अब तो पढ़ाई में भी बहुत अच्छा हो गया है और बहुत ज़्यादा मैनर्स भी हो गई है उसमें, बहुत ज़्यादा अब शांत भी हो गया है।
चीकू पहले से काफ़ी चेंज हो गया है। सो नेक्स्ट है झलक सक्सेना का you both are so pretty and I love the chemistry between you मैं बहुत पहले से आपके व्लॉग देखती हूँ, जब आप लोग प्रेग्नेंट थे, आज के टाइम पे आपकी वीडियो देखते देखते आज मैं पूरा प्रेगनेंसी का फेस आप लोगों का व्लॉग देखकर खुश हो गई।
थैंक यू सो मच. और हमें अच्छा लगता है कि जब आ, मतलब आप शुरुआत से हमें देखते हैं और आपका एक रूटीन बन जाता है हमें देखना ना, तो बस यही है जो हमने कमाया है इस फैमिली से। और बस ऐसे ही आप लोग आगे भी हमें सपोर्ट करते रहिए। और ये जो चैनल है कृतिका मलिक, इसको बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं, तो गाइज जल्दी से इस चैनल के वन मिलियन करा दे ताकि हमारा गोल्ड बटन जल्दी से आ जाए।
सो नेक्स्ट है विश्वथ का doing a first time comment I love this vlog Shanti acting is amazing all over very nice I can't stop my laughing love you from Gujarat Ahmedabad make a Gujarati girl you both wear chaniya choli doing garba. I will like to see you both in Gujarati tradition.
बिल्कुल बिल्कुल, आपका ये जो विश है बिल्कुल जल, जल्दी ही पूरा होने वाला है, क्योंकि हम लोगों ने सोचा हुआ है नवरात्रि पूरा नौ दिन चनिया चोली पहन के और हमारा पूरा स्टाफ जो गुजराती मेल का होता है ड्रेस वो पहन के ऊपर हम छत पे डांडिया करने वाले हैं और एंजॉय करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इस वाले फेस्टिवल को।
तो नेक्स्ट कमेंट है इरामीर 6782 का। Diamond play button 10 million subscribe पर नहीं मिलता क्या? इनके तो 3.5 मिलियन है। ये बात कर रहे हैं Armaan Malik पे दिखाया था ना हमने।
अच्छा अच्छा, वो Armaan Malik का नहीं है, वो फैमिली फिटनेस का आया है जहाँ पे 12 मिलियन प्लस कुछ है।
उस बटन पे लिखा भी हुआ है।
हाँ, और उस बटन पे पीछे की साइड फैमिली फिटनेस का भी लिखा हुआ है नाम। ये तो फैमिली फिटनेस के लिए आया था, पर हमने इसका जो व्लॉग है वो Armaan Malik पे बनाया था।
सो नेक्स्ट है मोहम्मद शाकिर का पायल दी बच्चों को फोर हैंड्स पर काला टीका मत लगाया करो, क्योंकि हमारे यहाँ बड़े लोग मानते हैं कि काला मेहनत पर काला टीका लगाने से बच्चों की तकदीर काली हो जाती है, इसलिए बच्चों को काला टीका बच्चों के पैर के नीचे लगाया करो। Zaid Tuba यान love you, please read my comment. Kritika the please read my comment, love you love you much.
Thank you so much, आपने इतनी अच्छी बात बताई हमें।
हम्म
अब मैं बिल्कुल जो है ध्यान रखूंगी और फोरहेड पे कभी भी काला टीका नहीं लगाऊंगी, या तो सर के बीच में लगाऊंगी, कान पे लगाऊंगी, पैर पे लगाऊंगी या पेट पे लगाऊंगी, अदरवाइज नहीं लगाऊंगी।
ध्यान रखेंगे। हाँ या पैरों में पेट लगाऊँगी।
थैंक यू सो मच इतना प्यारे कमेंट के लिए।
तो नेक्स्ट कमेंट है user, hi sister you don't read my comment, may Allah bless you family, your children are specially your daughter. I like your daughter very much, that's why I have put your daughter picture on my mobile screen. Please pray for me, may I have a blessed daughter by like you much. Your Malik family players prayers are with you.
Thank you so much, thank you so much. और ज़रूर मैं प्रेयर करूंगी कि आपको भी एक प्यारी सी नन्ही सी परी मिले और आपकी गोद बहुत जल्दी भरे और इतना प्यार देने के लिए तूबा को ले। अभी ना पहले तूबा को ना बहुत हेट देते थे लोग, बहुत ज़्यादा हेट देते थे। तो उस टाइम ना वो कमेंट्स पढ़ पढ़ के रोना आता था मुझे कि यार मेरी बच्ची को ऐसे क्यों बोल रहे हैं। लेकिन अब इतना ज़्यादा प्यार देते हैं ना, इतना ज़्यादा प्यार देते थे कि वो सारी चीज़ें मैं भूल गई हूँ कि कौन क्या बोलता था मेरे बच्चे के बारे में। अब जो है ना दिल खुश हो जाता है आपके कमेंट्स पढ़ के।
सो नेक्स्ट है साई मुरमन का, मलिक फैमिली के चल रहे हैं तभी तो लोगों की जल रही है। They are not jealous of what you have, they are jealous of what they can't have. ये डायमंड मेरा कमेंट का प्रूफ है। लव you सैमुन यासुफ। बहुत ही प्यारा आपने जो कमेंट करा, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो लोग इस चीज़ से सच में चिढ़ते हैं कि उसके, उनके पास ये चीज़ नहीं है जो हमारे पास है। और देखो हर चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो बहुत ही कम लोग हैं जो अप्रिशिएट करते हैं, जैसे आपने अप्रिशिएट करा। Saman Yusuf, thank you so much, और आप बहुत ही ज़्यादा प्यार देते हो हमें। तो नेक्स्ट कमेंट है सूना शर्मा का, मैं इमोशनल हो गई देखकर चीकू पानी ला रहा है, खाना ला रहा है, मम्मी खाना खिला दो।
उस टाइम हमें भी थोड़ा सा वो हो रहा था, इग्नोर नहीं किया जा रहा था उसको। पर क्या है ना कि जब टास्क दिया है तो तो पूरा करना पड़ता है, इसलिए हमने उसे थोड़ा बहुत इग्नोर किया। बाद में बहुत जल्दी हमने उसे मना लिया क्योंकि वो मान जाता है, थोड़ा सा प्यार से बात करो तो मान जाता है।
सो नेक्स्ट कमेंट है रौनक शर्मा का, hi I am Pari, Payal दी गोलू दीदी मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, बैड कमेंट से इतना परेशान मत हो क्योंकि नब्बे नाइन्टी नाइन परसेंट लोग आपको बहुत प्यार करती हैं। I am twelve year old, जो मेरे पास आईफोन चलाने का एक हार होता है उसमें आपके व्लॉग देखती हूँ। Family fitness, Armaan Malik, Chirayu Payal Malik, talk with Kritika, love you from Rajasthan.
Thank you so much, इतना प्यारा कमेंट आपने किया और आपको भी बहुत सारा प्यार हमारी तरफ से। और बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, ऐसे प्यार करते रहिए और हम लोग बने रहेंगे ऐसे ही।
सो नेक्स्ट कमेंट है वेदांत का, हेलो पायल गुजर दी, मैं आपके व्लॉग रोज देखती हूँ, मेरी बहन की बेटी टू मंथ्स की है और जैसे कि आपने बच्चों को रखती है आप रखते हो वैसे मैं भी कोशिश करती हूँ। आना दीदी दिल्ली जब आओगे, Karwal Nagar Delhi, Gujar family.
Thank you so much sister. तो बिल्कुल जब भी हम दिल्ली आएंगे तो ज़रूर एक मीटअप रखेंगे और सभी लोगों को बुलाएंगे मिलने के लिए, क्योंकि सभी लोग बहुत ज़्यादा मिलना चाहते हैं हमारे तीनों बच्चों से, क्योंकि चीकू से तो ऑलमोस्ट सभी लोग मिले हुए हैं, तो तीनों बच्चों से मिलना चाहते हैं, तो हम जब भी दिल्ली आएंगे एक मीटअप ज़रूर रखेंगे।
सो गाइस आज का जो लास्ट कमेंट है वो है आशा पटेल की तरफ से, राइट कहा अरमान भाई, जिसके पास कोई काम नहीं होता लाइफ में, कुछ नहीं कर सकते, वो लोग भौंकने के अलावा कुछ नहीं करते, इग्नोर करो अरमान भैया, जलते हैं आपकी तरक्की देखकर, ऑल टाइम हैप्पी भैया, क्रोध ना करो, जलने वालों को जलाओ।
थैंक यू सो मच, आपने बहुत ही अच्छा जवाब दिया उन लोगों के लिए जिनको हम कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन आपने उनके लिए जवाब दिया बहुत ही प्यारा। और आपका जवाब सुन के शायद उनको थोड़ी अक्ल आ जाए और वो जो गलत बात है, बैड न्यूज़ है, वो फैलाना बंद कर दें।
बैड।
तो बस इतने प्यारे कमेंट के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट कमेंट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।